हे गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल तैयारी आपकी पर। आज का Video होने वाला है काफ़ी महत्वपूर्ण, क्योंकि आज के Video में हम लोग पढ़ने वाले हैं भारत के राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में। यह Video भारत के सभी नागरिकों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, जिसमें हम लोग टोटल पच्चीस प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन को देखेंगे, क्योंकि ये सभी एग्जाम में आते हैं, साथ में आपको इसकी जानकारी होनी भी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले एक लिस्ट देख लेते हैं, उसके बाद इन एमसीक्यू क्वेश्चन को देखते हैं। आइए, ये हैं हमारे राष्ट्रीय प्रतीक के लिस्ट। आइए सबसे पहले इन्हें देखते हैं। राष्ट्रीय नारा श्रमेव जयते है। राष्ट्रीय लिपि जो है वह देवनागरी लिपि है। राष्ट्रभाषा hindi है। राष्ट्रपिता जो है वह महात्मा गांधी हैं। राष्ट्रीय पुरस्कार जो है वह भारत रत्न है, जो कि भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। राष्ट्रीय विदेश नीति जो है वह गुट निरपेक्ष है। राष्ट्रीय पर्व जो है वह गणतंत्र दिवस जो कि मनाया जाता है छब्बीस जनवरी को, स्वतंत्रता दिवस जो कि मनाया जाता है पंद्रह अगस्त को, और गांधी जयंती जो है वह दो अक्टूबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय पकवान जो है वह खिचड़ी है। राष्ट्रीय सूचना पत्र जो है वह श्वेत पत्र है। राष्ट्रीय नदी जो है वह गंगा नदी है। राष्ट्रीय जल जीव जो कि डॉल्फिन है। राष्ट्रीय मिष्ठान जलेबी है। राष्ट्रीय मुद्रा रुपया है। आजकल रुपया का यह साइन जो है वह न्यू साइन। राष्ट्रीय खेल हॉकी है। राष्ट्रीय पंचांग शक संवत है। राष्ट्रीय वृक्ष जो है वह बरगद का वृक्ष है। राष्ट्रीय पशु बाघ है। राष्ट्रीय पक्षी मोर है। राष्ट्रीय फल आम है। राष्ट्रीय पुष्प कमल है। राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, यह मंडूक उपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। राष्ट्रगान जन गण मन है। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है। राष्ट्रीय ध्वज गीत जो है वह हिंद देश का प्यारा झंडा है। आइए अब हम लोग देखते हैं Important एमसीक्यू क्वेश्चन को। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का क्या अनुपात होता है, आइए जानते हैं। यह रहा तिरंगा झंडा हमारे देश का। तिरंगा झंडा में ऊपर जो है वह केसरिया रंग होता है, बीच में जो पट्टी होती है वह सफ़ेद रंग की होती है और सबसे नीचे जो है वह हरे रंग की पट्टी होती है। इसके बीच जो है यह नीले रंग का एक अशोक चक्र अशोक चक्र होता है। अशोक चक्र में ये नीले रंग का होता है और इसमें जो है वह चौबीस तीलियां होती हैं जो कि प्रगति के बारे में बताती हैं।
हम लोग का क्वेश्चन था कि इनका अनुपात कितना होता है, अर्थात इस ये जो है वह ऊपर का लेंथ है और ये जो है वह साइड हमारा ब्रेथ है। तो अगर यह तीस मीटर का होगा तो इसकी चौड़ाई जो है वह बीस मीटर की होगी, अर्थात थ्री is to to, तीन अनुपात दो जो है यह हमारा झंडे का लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है। तो चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। तो तीन अनुपात दो, लंबाई तीन और दो जो है वह चौड़ाई। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई, अर्थात अब इसका उल्टा होगा तो दो अनुपात तीन है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य भाग में बने धर्म चक्र का रंग क्या होता है? तो यह गहरे नीला रंग का होता है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में चक्रों में कितनी तिलियां होती हैं? तो ये चौबीस तिलियां होती हैं जो कि हमेशा चलते रहने का बताती है। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन निम्नलिखित में से किसने बनाया था? स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन जो है वह पिंगली वेंकैया के द्वारा तैयार किया गया था। भारत का राष्ट्रगान जिसे कि नेशनल एंथम कहते हैं यह है जन गण मन। भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन हैं? भारत के राष्ट्रगान के रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जो हैं इन्होंने दो देशों के गान को लिखा है, राष्ट्रगान को लिखा है। एक भारत का राष्ट्रगान जिसे नेशनल एंथम जो कि जनगण मन है, वहीं बांग्लादेश का राष्ट्रगान था वह था आमार सोनोर बांग्ला। राष्ट्रगान जन गण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? कांग्रेस के उन्नीस सौ ग्यारह कलकत्ता अधिवेशन में, जो अधिवेशन सत्ताईसवां अधिवेशन था कांग्रेस पार्टी का, पंडित विशन नारायण धर के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। भारत के राष्ट्रगान जन गण मन को संपूर्ण रूप से गाने में कितना समय लगता है? बावन सेकेंड का समय लगता है पूरी तरह से जन गण मन को गाने में। भारत का राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय, अभी तक हम लोग नेशनल एंथम जान रहे थे, अब नेशनल सॉन्ग, तो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम। भारत के राष्ट्रगीत के रचयिता कौन है? तो भारत के राष्ट्रगीत के रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। यह आनंद मठ से आनंद मठ से लिया गया है।
भारत के राष्ट्रगीत के गायन की अवधि क्या है? पैंसठ सेकंड समय लगता है राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाने में। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में संकलित है? तो यह आनंद मठ में संकलित है, ऑप्शन सी। भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? यह अठारह सौ छियानवे कलकत्ता अधिवेशन, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन जो कि अठारह सौ छियानवे में हुआ था उसमें गाया गया था, जो कि बारहवां अधिवेशन था। इसकी अध्यक्षता रही रहीमतुल्लाह सयामी के द्वारा किया गया था। इसी में सबसे पहले वंदे मातरम गाया गया था। आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? तो आकाशवाणी और दूरदर्शन अपने कार्यक्रम की शुरुआत राष्ट्रगीत से करते हैं। सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया है? तो इसका शीर्ष भाग जो है वह राष्ट्रीय प्रतीक के चिन्ह के रूप में लिया गया है। यह सभी प्रश्न लूसेंट सामान्य ज्ञान से लिए गए हैं। यह जो आप भाग देख रहे हैं वह राष्ट्रीय स्तंभ अशोक स्तंभ से लिया गया है। इस Video में हम लोग अब डिटेल देखते हैं। राष्ट्रीय स्तंभ का सबसे ऊपर का यह भाग है, जिसमें कि सबसे ऊपर जो होते हैं वह सिंह होते हैं। सिंह की संख्या जो है वह चार होती है। इस सिंह के पीछे जो है वह एक सिंह होता है जो कि हमें दिखाई नहीं देता है, जबकि तीन शेर जो हैं हमारे हमें दिखाई देते हैं। यह है हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है। और इसके नीचे जो है वह अशोक चक्र बना होता है और निचले भाग में हाथी, घोड़ा, सांड और सिंह जो है वह उत्कीर्ण है। साथ में इसमें एक धर्म चक्र भी है जिसमें तिलियों की संख्या जो है वह बत्तीस है। यह सारनाथ सारनाथ राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तंभ का सबसे शीर्ष भाग है। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? तो हिरन जो है वह इनमें नहीं होता है। सिंह, सांड, घोड़ा और हाथी जो है वह इसमें होते हैं। चार पशु और एक चक्र होता है, तो ऑप्शन हिरन जो है यहाँ नहीं हुआ। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं?
तो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में जो तीन शेर दिखाई देते हैं, जबकि ये होते हैं चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का राज्य चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया है। इस राज चिन्ह के मूल स्तंभ में कितने सिंह होते हैं? तो मूल में जो है वह चार होते हैं, एक सिंह जो होता है वह पीछे होता है। भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? तो शक संवत को जो है वह मान्यता प्रदान की गई है राष्ट्रीय संवत के रूप में। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग प्रथम मास कौन सा है? तो प्रथम मास जो है वह है चैत्र। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम माह कौन सा है? तो वह है फाल्गुन। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो बाघ भारत का राष्ट्रीय पशु है। बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु कौन था? भारत बाघ से पहले राष्ट्रीय पशु शेर था, सिंह था, लायन था। भारत का राष्ट्रीय पक्षी नेशनल बर्ड किसे? तो मयूर को, जिसे कि मोर कभी कहा जाता है, यह भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मध्य प्रदेश राज्य के किस जिले में राष्ट्रीय पक्षी बहुयात में मिलते हैं? तो मुरैना, मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में जो है वह सबसे अधिक पक्षी मिलते हैं। इसी के साथ भारत के राष्ट्रीय प्रतीक का यह Video समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं कि आपको यह Video पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ इस Video को शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी Video आपको मिलती रहे। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।